हमारे पास क्वेश्चन नंबर बारह है, वो कहता है दो एपी का सार्वंतर समान है, यानी कि दो एपी है हमारे पास। हम मान लेते हैं, माना पहली एपी, पहली एपी वो है A one, A two, A three, इस तरह से। जो ए एन है इसका वो क्या है, ए प्लस एन माइनस एक डी है, या डी सार्वंतर है। डी क्या है, सार्व अंतर है। ठीक, दूसरी एपी, दूसरी एपी हम अलग है तो वो माननी पड़ेगी B one, B two, B three, इस तरह से। जो बी एन है वो है बी प्लस एन माइनस एक डी, डी इसमें सार्वंतर है। प्यारे बच्चों, मैंने यहाँ डी दोनों में समान माना है क्योंकि उसने कहा है कि जो सार्वंतर है वो समान है। इसमें जो ए है वो प्रथम पद है, प्रथम पद, और जो यहाँ भी बी है वो भी क्या है, प्रथम पद है। ये हमें ध्यान रखना। अब कहता है उनके सौवें पदों का अंतर, यानी कि ए सौ माइनस बी सौ, सौवें पद का, ये किस अनुसार है, प्रश्नानुसार। क्या कहता है वो कितना है, सौ है। क्या है, सौ। इसका मतलब ए सौ का मतलब क्या है, ए प्लस निन्यानवे डी माइनस ब्रैकेट बंद बी प्लस निन्यानवे डी। ये चीज उसने सौ के बराबर दे रखी है क्योंकि यहाँ ए सौवें पद की मान क्या होगा, ए प्लस निन्यानवे डी, और दूसरी में सौवें पद का मतलब क्या होगा, बी प्लस निन्यानवे डी। जब इसको सोल्व करेंगे ए प्लस निन्यानवे डी माइनस का बी माइनस के निन्यानवे डी बराबर हो जाएगा सौ। देखो निन्यानवे डी से निन्यानवे डी कटा, आंसर बचा ए माइनस बी बराबर सौ, यानी कि उनके पहले पदों के बीच में अंतर क्या है। कहता है ए हजार माइनस बी हजार के बीच में अंतर कितना है। ए हजार का मतलब क्या है, ए प्लस नौ सौ निन्यानवे डी माइनस बी हजार का मतलब है बी प्लस नौ सौ निन्यानवे डी। अब इसको हम ओपन करेंगे, क्या आ जाएगा, ए प्लस नौ सौ निन्यानवे डी माइनस अंदर जाएगी तो माइनस का बी, यहाँ माइनस का नौ सौ निन्यानवे डी। अब देखिए नौ सौ निन्यानवे डी से नौ सौ निन्यानवे डी कटा, ये आ गया हमारे पास ए माइनस बी। किसकी वैल्यू आई है ये? ये आई है ए एक हजार माइनस बी एक हजार, किसके बराबर आ गया? ए माइनस बी के। तो समीकरण एक से, समीकरण एक से, समीकरण एक क्या कहता है? ए माइनस बी का आंसर कितना? एक सौ है, तो एक ए एक हजार बी भी एक हजार, वो किसके बराबर आ गया? सौ। यानी कि उनके हजारों पदों के बीच में भी अंतर क्या होगा? सौ होगा। देखिए प्यारे बच्चों, प्रश्न नंबर तेरह ये कहता है तीन अंकीय संख्या सात से विभाजित होती है, कितनी होती है वो? देखिए सबसे पहले हमें पता होना चाहिए तीन अंक की, तीन अंकों की संख्या, तीन अंकों की संख्या जो होती है सबसे छोटी, पहले तो सबसे छोटी छोटी जो तीन अंकों की संख्या होती है वो एक दो तीन यानी कि सौ होती है। और सबसे बड़ी, सबसे बड़ी होती है तीन नौ के, यानी कि तीन बार नौ लिखा जाता है, नौ सौ निन्यानवे। अब हमें तीन अंकों से बनी जो एपी होती है उसको निकालने का कार्य है, हमें रफ करना पड़ेगा। कैसे? इधर कि हमें ना पहले सौ को भाग करना पड़ेगा, किससे? सात की बात कर रहा है, सात एकम सात बचा कितना हमारे पास? तीन, ऊपर से जीरो, सात चौके अट्ठाईस, ठीक है, आगे दो बचा, यहाँ से नहीं देखना। अब हमें जो पहली पद निकालना है वो चौदह है, तो इसमें एक जोड़ दो, पंद्रह आ जाएगा। सबसे छोटी में एक जोड़ना होता है, पंद्रह आ जाएगा। पंद्रह की सात से गुणा करेंगे तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, जो पहली एपी आएगी वो एक सौ पाँच, और जो लास्ट वाला पद बनेगा वो क्या बनेगा? नौ सौ निन्यानवे दे रखा है, उसको हमें सात से भाग देना, सात एकम सात, बचा दो, बचा नौ, यानी कि उनतीस, सात चौके अट्ठाईस, बचा एक, ऊपर से आया नौ, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, एक सौ बयालीस, यानी कि एक सौ बयालीस के साथ हमें सात की गुणा करनी है, सात दूनी चौदह, सात चौके अट्ठाईस और एक उनतीस, हासिल बचे कितने? दो, सात और दो नौ, नौ सौ चौरानवे लास्ट होगी। तो यहाँ लिखेंगे सात से विभाजित होने वाली तीन अंकों से बनी संख्याओं संख्या, संख्याओं की एपी की समांतर श्रेणी। वो हो जाएगी 105, फिर आगे साथ जोड़ा 112 और इस प्रकार से नौ सौ चौरानवे। अब एपी में ए क्या है? 105 है, डी क्या है? 112 माइनस 105 बराबर है 7 और ए एन क्या है हमारे पास नौ सौ चौरानवे है। अब हमें एन की वैल्यू निकालनी है, जैसे हम पहले भी निकालते थे, तो ये क्या हो जाएगा? ए प्लस एन माइनस एक डी बराबर है नौ सौ चौरानवे। ए की वैल्यू एक सौ पाँच प्लस एन माइनस एक डी सात बराबर है नौ सौ चौरानवे। अब हम यहाँ एक सौ पाँच को राइट साइड लेके जाएंगे, एन माइनस एक गुणा सात बराबर है नौ सौ चौरानवे, ये घटा देंगे तो एक सौ पाँच, तो यहाँ क्या आएगा? एन माइनस एक गुणा सात बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा नौ, क्योंकि चौदह में से पाँच गए नौ, और यहाँ बचा आठ ऐसे का ऐसा, और नौ में से एक गया आठ। अब एन माइनस एक बराबर हो जाएगा आठ आठ नौ भाग सात, सात एकम सात, बचा हमारे पास एक, सात दूनी चौदह, बचा चार, सत्तू सत्तू उनचास, तो एन माइनस एक बराबर है एक सौ सत्ताईस। एन की वैल्यू क्या होगी? एक सौ सत्ताईस प्लस एक, एन बराबर एक सौ अट्ठाईस संख्याएं ऐसी होंगी जो इसको पूरा भाग करती है तीन अंकों वाली। अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कहता है जैसे कि 10 से ढाई सौ के बीच की चार के गुणज कितने होंगे या चार से भाग होने वाली, वही कार्य है। पहले हमें 10 को भाग करना होगा चार से, चार से भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा? चार दूनी आठ, और इसमें एक प्लस करके तीन आ जाएगा, तीन की गुणा चार से करेंगे तो पहली संख्या क्या आ जाएगी? बारह आ जाएगी, दूसरी सोलह आ जाएगी। अब हमें ढाई सौ वाली भी निकालनी है, रफ कार्य है ये, ढाई सौ से को चार से भाग देते हैं, चार छिके चौबीस, एक जीरो, यहाँ चार दूनी आठ, बैसठ आ जाएगा। बैसठ की गुणा हम चार से करते हैं, कितना आ जाएगा? आठ, और यहाँ चौबीस, दो सौ अड़तालीस। इस प्रकार से चलती चलती ये दो सौ अड़तालीस आ जाएगा। दस और लिखेंगे कैसे, दस और ढाई सौ के बीच चार से विभाजित होने वाली संख्याओं से बनी एपी ये आ जाएगी। अब ए क्या है? बारह। डी क्या है? चार। ए एन क्या है? दो सौ अड़तालीस। ए एन का फॉर्मूला क्या आता है? ए प्लस एन माइनस एक डी। अब क्या ए की जगह बारह प्लस एन हमें निकालना है। डी की वैल्यू चार बराबर दो सौ अड़तालीस। बारह को उधर ले जाएँगे, एन माइनस एक गुणा में चार बराबर हो जाएगा दो सौ अड़तालीस माइनस बारह, घटाएँगे तो दो सौ छत्तीस, एन माइनस एक और चार गुणा में था भाग में आ जाएगा चार पंजे बीस, चार नी में छत्तीस, चार पंजे बीस, तीन बच्चा चार नी में छत्तीस। अब हमारे पास क्या हो जाएँगी ये एन माइनस एक बराबर फिफ्टी नाइन और एन की वैल्यू हो जाएगी fifty nine plus one sixty.